नमस्कार व गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था Directorate Of School Education. ये हमारी ट्वेल्थ क्लास एजुकेशन का फोर्थ यूनिट अभी हम पढ़ रहे हैं और इस फोर्थ यूनिट का ये सेकंड टॉपिक है हमारा Directorate Of School Education. हमने उसमें पढ़ा था कि ये एक एग्जीक्यूटिव होता है हमारे डिपार्टमेंट का, जो भी की डिसीजंस लेने होते हैं, पॉलिसीज़, प्लान्स या ऑर्डर्स निकालने होते हैं, तो ये डायरेक्टरेट से ही निकलते हैं। तो इनको असिस्ट करने के लिए कि कौन-कौन लोग होते हैं वो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा, आप उसको एक नज़र मार लोगे। आज हम जो इस यूनिट में पढ़ने जा रहे हैं वो है Organisational Setup Of Directorate Of Education. आज का हमारा यही टॉपिक है और इसमें हमने इस यूनिट की अगर हम पर्टिकुलर बात करेंगे तो पहला जो टॉपिक था Jammu and Kashmir State Board of School Education, उसके भी दो लेक्चर दिए मैंने, दो लेक्चर्स में पढ़ाया, दो वीडियोज़ होंगी उसकी। और जो ये पढ़ा रहा हूँ मैं direct, Directorate Of School Education, इसमें भी एक लेक्चर पहले दे चुका हूँ और ये सेकंड वीडियो इसी पे बन रही है। तो बच्चों, इसमें ऑर्गेनाइजेशन में आपने ये चीज़ पढ़नी है कि कौन-कौन लोग इस डायरेक्टरेट को संभालते हैं, किसकी निगरानी में, की डिसीजन, अहम फैसले कौन लेता, इसको एक डायरेक्टरेट जो भी फंक्शंस होते हैं ना एजुकेशन के, वो कौन परफॉर्म करता है। तो मेन चीज़ इसमें सबसे हेड अगर बात करेंगे तो जो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन होते हैं ना, जैसे एजुकेशन के मिनिस्टर, क्योंकि जो एजुकेशन हमारी है कॉन्स्टिट्यूशन में इसको कंकरेंट लिस्ट में रखा गया और इसमें ये सेंट्रल गवर्नमेंट के जो लॉज होते हैं वो भी इम्प्लीमेंट करे जाते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आप इसलिए लिखोगे कि मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, जो वो क्या करते हैं, जो एजुकेशन के मिनिस्टर होते हैं, जितने भी all key decisions are taken with his consent, उसकी मर्जी से ही जितने भी डिसीजन लिए जाते हैं ना एजुकेशन में, उसकी मर्जी से लिए जाते हैं। तो जो भी पॉलिसीज़ होंगी डिपार्टमेंट की वो इम्प्लीमेंट करनी होंगी, पॉलिसीज़ बनाते हैं ना डायरेक्टरेट में जो भी बैठ के, तो इम्प्लीमेंट करने के लिए मिनिस्टर का अप्रूवल चाहिए होता है। उसके बाद जो हमारी स्टेट का एजुकेशन मिनिस्टर होगा उसका क्या काम होता है, वो सेकंड पॉइंट पे लिखोगे आप, minister of state for education. तो जो स्टेट एजुकेशन के मिनिस्टर होते हैं वो कैबिनेट मिनिस्टर्स जहाँ पे पॉलिसीज़ या प्रोग्राम्स बनाने के बाद इम्प्लीमेंट करते हैं, उनको अप्रूवल मिलता है, तो इनको असिस्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। तो आप इसमें यही लिखोगे कि वो कैबिनेट मिनिस्टर्स को असिस्ट करते हैं। थर्ड पॉइंट है secretary to the government school education department. The commissioner secretary, secretary to government school education department is the major head of the department. ये फिर major head of the department माने जाते हैं और all the policies of the department are framed and got implemented with the approval of the education minister. पहले तो ये पॉलिसीज़ वगैरह बनाते हैं जो सेक्रेटरी वगैरह जो काम करते हैं ना, तो पॉलिसीज़, प्रोग्राम्स, जो भी स्कीम्स कुछ अगर लागू करनी होगी वो बनाते हैं, तो बनाने के बाद मिनिस्टर के पास अप्रूवल के लिए भेज देते हैं, ये भी आप लिखोगे। उसके बाद डायरेक्टर होता है जो हमारे स्कूल एजुकेशन के डायरेक्टर है ना, डायरेक्टर साहब, he is the head of the, अब वो डिपार्टमेंट के भी हमारे डिपार्टमेंट के हेड होते हैं। He is the department of the, अब ये प्रोविंस लेवल पे, जैसे हमारे अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर के जो जम्मू का प्रोविंस है वहाँ पे एक डायरेक्टर होंगे और एक कश्मीर प्रोविंस के भी डायरेक्टर होंगे, वो, वो उस डिपार्टमेंट के वहाँ पे हेड होते हैं। All the all the C Os, C Os मतलब चीफ एजुकेशन ऑफिसर जो हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बैठते हैं, and of the division and other functionaries of the education department at divisional level are directly under him. अब सी ओज वगैरह जो होते हैं वो डायरेक्टर के अंडर काम करते हैं, उसके अंडर काम करते हैं, और he is assisted by the following officer working under him. अब उसको जो डायरेक्टर साहब हमारे, या आज तो हमारी मैम है डायरेक्टर मैम, तो इनको असिस्ट मतलब हेल्प कौन करता है ये काम, जैसे एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो भी पॉलिसीज़ प्रोग्राम्स बनाने होते हैं तो कौन हेल्प कौन करता है, जॉइंट डायरेक्टर होता है उनका एक, जॉइंट डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन, वो भी इनको हेल्प करते हैं। The joint director secondary education exercise the powers of, अब ये क्या करते हैं, इंस्पेक्शंस, इंस्पेक्शन पे आते हैं ना, जैसे लोग चेक करने आते हैं स्कूल्स सेकेंडरी लेवल तक, ठीक है, secondary level means tenth level तक। He also assist the director for the improvement of academic standard. अब वो जब इंस्पेक्शंस वगैरह करते हैं तो उनको, देखो बच्चों सीधी सी बात है ना, जब ये डायरेक्टर जॉइंट डायरेक्टर साहब अगर इंस्पेक्शन वगैरह का काम करते हैं तो इनको हर एक स्कूल का डाटा मिल जाता है कि कहाँ पे कैसा स्टैंडर्ड है और किस चीज़ की ज़रूरत है, और वो गाइडेंस भी प्रॉपर गाइडेंस स्टाफ को भी गाइडेंस दे सकते हैं, वो टाइम टू टाइम गाइडेंस दे सकते हैं कि इस चीज़ को कैसे इम्प्रूव करना, और क्वालिटी एजुकेशन में भी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो इसके अलावा जॉइंट डायरेक्टर एलिमेंट्री, या तो अब ये तो सेकेंडरी एजुकेशन टेंथ तक एक मतलब सेकेंडरी एजुकेशन के जॉइंट डायरेक्टर होते हैं, और एलिमेंट्री एजुकेशन होता है जो primary education up to eighth माना जाता है, उसके लिए भी एक जॉइंट डायरेक्टर अलग से होते हैं। He enjoys the power of inspection, ये भी इंस्पेक्शन करते हैं एलिमेंट्री लेवल पे। He is also responsible for check and raise the standard of education at elementary level. तो ये रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं और चेक भी करते हैं कि किस टाइप का स्टैंडर्ड हमारे एजुकेशन सिस्टम का सेकेंडरी लेवल तक। He also assist the director in respect of administrative matters at, हाँ एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेशन को कैसे चलाते हैं इस बारे में ये भी असिस्ट करते हैं हमारे डायरेक्टर साहब को। जॉइंट डायरेक्टर ट्रेनिंग्स, अब जो जॉइंट डायरेक्टर ट्रेनिंग्स होते हैं, he is also holding the post of principal. अब जैसे कोई प्रिंसिपल्स हो, या state institute of education Jammu, हमारे जो एस I E है जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एस I E बोलते हैं। He deals with all types of training of the department. अब देखो ट्रेनिंग्स पे आपने तो ये सुना ही होगा, टीचर्स भी ट्रेनिंग्स पे जाते हैं, उनको ट्रेनिंग्स मिलती है। तो जॉइंट डायरेक्टर ट्रेनिंग्स के जो होते हैं उनका काम ही होता है ट्रेनिंग्स देना। He hold all type of, इनके पास भी एक administrative control of the state institute of S I का, एस I पे कंट्रोल होता है इनका। डाइट जैसे आपने सुना हमारी डिवीजन में जो अभी डाइट के अंडर एग्जाम्स हो रहे हैं ना एट्थ तक, तो वो भी ट्रेनिंग देने का काम करते हैं। तो आपने इन चीज़ों को याद रखना, कहीं ऑब्जेक्टिव्स में पूछ सकते हैं कि जॉइंट डायरेक्टर्स का क्या काम होता है। तो जॉइंट जॉइंट डायरेक्टर्स जो सेकेंडरी लेवल पे होंगे वो वो जो सेकेंडरी जॉइंट डायरेक्टर्स, जैसे जॉइंट डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन होंगे तो सेकेंडरी मतलब टेंथ टेंथ या ट्वेल्थ तक इंस्पेक्शंस करते हैं और एलिमेंट्री लेवल लेवल वाले एट्थ तक करते हैं। तो इन चीज़ों का उसके बाद ट्रेनिंग वाले वालों के अंडर कौन कौन से डिपार्टमेंट में जो ये काम करते हैं, एक तो डाइट होता है जो हमारे यहाँ पे बानीहाल में इनका ऑफिस, और स्टेट इंस्टीट्यूट Of Education, ठीक है, ये भी इनका काम होता है ट्रेनिंग्स देना स्टाफ को। पर्सनल ऑफिसर्स भी होते हैं, he is from K S cadre, K S level के होते हैं जो पर्सनल ऑफिसर्स होते हैं। तो he assist the director school education of all type of personal matters of the director beside all administrative matters of the, ये तो पर्सनल मैटर्स जो भी डिस्कस करते होंगे ये भी असिस्ट करने के लिए होते हैं। अकाउंट्स ऑफिसर्स होते हैं जो अकाउंट्स वगैरह चेक करते हैं। The office is divided into various sectors under the sections head of the section. आपने इतना डीप नहीं जाना, आपने सिर्फ पॉइंट्स तो सारे याद रखने, एक्सप्लेन कर जितने आप कर पाओगे वो मैन मैन पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारे आप पॉइंट्स इसमें नोट करके रखोगे। इसके अलावा होता है कि एजुकेशन डिपार्टमेंट की प्रोफाइल बोला या इसके पर्पज़ क्या होते हैं डिपार्टमेंट। तो देखो बच्चों, हर एक डिपार्टमेंट के यही पर्पज़ होते हैं कि वो एक कंपलसरी एक क्वालिटी एजुकेशन दे, एजुकेशन स्टैंडर्ड को बढ़ाए, ये चीज़ आप लिख सकते हो। तो इसमें पहला पॉइंट इन्होंने बोला compulsory and free education up to elementary level, eighth level तक, जैसे फ्री बुक्स वगैरह मिलती है आपको पता है, यूनिफॉर्म मिलती है, फ़ी वगैरह नहीं पे करनी पड़ती है गवर्नमेंट स्कूल में मैक्सिमम। तो ये भी इनका फंक्शन है। फिर नए स्कूल खोलना, उनको पहले प्राइमरी स्कूल खोलेंगे फिर उनको अपग्रेड करेंगे आठवीं तक, ये भी काम है हमारे डायरेक्टरेट का। तो इनरोलमेंट हंड्रेड परसेंट इनरोलमेंट का मतलब होता है कि कोई भी बच्चा बिना एडमिशन के न रहे, हर एक बच्चे को एडमिशन मिले और हर बच्चा पढ़े। Hundred percent enrolment of children in educational institution, providing of infrastructure facilities, infrastructure facilities school में जो भी आपको चीज़ चाहिए ना, बेंचेज वगैरह बैठने के लिए या कि हर एक चीज़ स्कूल बिल्डिंग अच्छी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको मिलनी चाहिए। जैसे बिल्डिंग्स, एडिशनल क्लासरूम्स, टॉयलेट्स वगैरह हर एक चीज़ प्रोवाइड करना। अब के जी बी वीज़ भी खोले खोले हुए हैं इन्होंने school, seventy nine K G B Vs, यह तो पिछला डाटा अभी तो बहुत होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जिसका फुल फॉर्म है, ये भी याद रखोगे आप।
आर फंक्शनल है। The department provides free text book, हाँ ये आपको तो बताइए, free of cost text book from first to eighth, mid day meal scheme for physical development of student. हाँ ये पूछ सकते हैं कभी कभी कि मिड डे मील कौन सी डेवलपमेंट के लिए दी जाती है, तो उसमें ऑप्शन होंगे तो फिजिकल डेवलपमेंट आप लिख सकते हो उसमें, ठीक है। उसके अलावा दूसरा पॉइंट है strengthening of secondary education at and higher education. Strengthening मतलब इसको मजबूत करना, अच्छे इनिशिएटिव्स लेना, तो ये एक दो पॉइंट्स और आप इसमें ऐड कर दोगे तो ये ज़रूरी है आपका। अब इसके साथ हमारा ये जो डायरेक्टरेट वाला, इसमें हम इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि आपको पूछा गया सिर्फ ब्रीफ हिस्ट्री, तो इसमें इतना शायद काफ़ी है, इससे ज़्यादा पूछेंगे भी नहीं, ब्रीफ हिस्ट्री में इतना ही पूछेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक के लिए आप तैयार रहे, इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप इसको नोट्स बना लीजिए।